नमस्कार दोस्तों, मैं Rajnish कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Rajnish में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं टारगेट ऑफ द डे का एक्सप्लेनेशन वीडियो लेकर आने वाला था, लेकिन कल कुछ निजी दिक्कतों के कारण मैं वो वीडियो को अपलोड नहीं कर पाया। तो दोस्तों, मैं एक बार फिर से आ चुका हूँ लूसेंट के mission Lucent target of the day का एक्सप्लेनेशन वीडियो के साथ। दोस्तों, जो लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप बन सकते हैं मिशन लूसेंट के टारगेट ऑफ द डे का हिस्सा। आपको बस यही करना है कि आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें और उस टेलीग्राम ग्रुप में मिशन लूसेंट में जो टारगेट ऑफ द डे दिए जाते हैं उसको फॉलो करें और प्रत्येक शाम को क्विज में पार्टिसिपेट करें। दोस्तों, मैं अपने ग्रुप का खासियत बता दूं कि यहाँ पे बच्चों ने लगभग एक महीने से भी कम समय में लूसेंट के इतिहास को बहुत ही अच्छे ढंग से समाप्त किया है। वह बच्चे अब भूगोल विषय में प्रवेश कर चुके हैं और उन्हीं के अनुरोध पे टारगेट ऑफ द डे के अंतर्गत जो टॉपिक दिए जाते हैं उन्हीं टॉपिक का एक्सप्लेनेशन वीडियो मैं आज से अपलोड करने वाला हूं। तो आप चाहें तो उस टारगेट ऑफ द डे का हिस्सा बन सकते हैं, उस क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए आज का वीडियो शुरू करें। आज का टॉपिक है सौरमंडल, पृथ्वी का सौरिक संबंध और पृथ्वी की आंतरिक संरचना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज का टॉपिक है पहला टॉपिक सौरमंडल। पहला पॉइंट है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतुओं, उल्काओं तथा अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को सौरमंडल कहते हैं। सौरमंडल में सूर्य का प्रभुत्व है, क्योंकि सौरमंडल निकाय के द्रव्य का लगभग निन्यानवे पॉइंट नौ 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 प्रतिशत द्रव्य सूर्य में निहित है। सौरमंडल के समस्त ऊर्जा का स्रोत भी सूर्य ही है। दोस्तों, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि वे सभी पिंड जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं वे सौरमंडल के भाग हैं। और सौरमंडल में जब हम सूर्य की चक्कर लगा रहे हैं तो यानी कि जो इम्पोर्टेंट है वो कौन है? सूर्य है। और सौरमंडल में जितने भी पिंड हैं उन सभी पिंडों में ऊर्जा का स्रोत कौन है? सूर्य है। आगे देखेंगे, अगला पॉइंट है प्लेनेमस। सौरमंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसे दिखने वाले जुड़वा पिंडों का एक समूह है। प्लेनेमस क्या है? सौरमंडल के बाहर बिल्कुल एक जैसे दिखने वाले जुड़वा पिंडों का समूह है। हम इसे सौरमंडल के बाहर किस आधार पर रख रहे हैं? तो इसका सबसे जो आसान तरीका समझने का वो ये है कि ये जो पिंड है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर नहीं लगाते होंगे, तभी इन्हें हम सौरमंडल का हिस्सा नहीं मान रहे हैं। अगर ये सूर्य के चक्कर लगाते तो ये सौरमंडल के भाग होते। अब हम लोग बात करेंगे सूर्य की। सूर्य सौरमंडल का प्रधान है और यह हमारी मंदाकिनी दूध मेखला के केंद्र से तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है। जैसा कि हम सभी जानते हैं दोस्तों, हमारा जो सौरमंडल है वो किस मंदाकिनी का भाग है? दूध मेखला का। दूध मेखला में बहुत सारी मंदाकिनियां हैं और उन मंदाकिनियों में ही एक मंदाकिनी सूर्य भी है जो उसके केंद्र से तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, एक प्रकाश वर्ष में एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी है, तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि तीस हजार प्रकाश वर्ष कितनी दूरी होगी। और ये जो सूर्य है वो दूध मेखला से तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है। अगला पॉइंट है, यह दूध मेखला मंदाकिनी के केंद्र के चारों ओर अढ़ाई सौ किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से परिक्रमा कर रहा है। इसका परिक्रमण काल दूध मेखला के केंद्र के चारों एक बार घूमने में लगा समय 25 करोड़ यानी कि अढ़ाई सौ मिलियन वर्ष है, जिसे ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं। दोस्तों आइए हम इस पर बात करते हैं कि हमारी जो हम, हमने अभी भी बात अभी अभी बात की कि हमारी जो मंदाकिनी है वो दूध मेखला है और दूध मेखला के केंद्र को सूर्य चक्कर लगाता है। किस गति से लगाता है? तो अढ़ाई सौ किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से लगाता है। और इसको एक चक्कर लगाने में जो समय लगता है वो 25 करोड़ वर्ष का समय लगता है, और जिसे हम लोग अगर मिलियन में बात करें तो अढ़ाई सौ मिलियन वर्ष का समय लगता है। और ये जो अढ़ाई सौ मिलियन या 25 करोड़ वर्ष का समय है उसे ही हम लोग ब्रह्मांड वर्ष या कॉस्मोस ईयर कहते हैं। आगे देखिए, सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। सूर्य अपने अक्ष पे किस ओर घूमता है? पूर्व से पश्चिम की ओर, जबकि पृथ्वी या अन्य ग्रह, लगभग अधिकांश ग्रह अपने अक्ष पे पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। <clears throat> इसका मध्य भाग 25 दिनों में व ध्रुवीय भाग 35 दिनों में एक चक्कर लगाते हैं। अगला पॉइंट है, सूर्य एक गैसीय गोला है। दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं, सूर्य क्या है? एक गैसीय गोला है, और इस गैसीय गोले में इकहत्तर प्रतिशत जो भाग है वो हाइड्रोजन का है, छब्बीस दशमलव पाँच प्रतिशत भाग हीलियम का है, और जो बचा हुआ अढ़ाई प्रतिशत भाग है वो अन्य तत्वों का है। आगे देखिए, सूर्य का केंद्रीय भाग को क्रोड या कोर कहते हैं, जिसका तापमान एक दशमलव पाँच गुना दस पर पावर सात डिग्री सेल्सियस होता है तथा सूर्य की बाहरी सतह का तापमान छह हजार डिग्री सेल्सियस होता है। हैंस बेथ एक भूगोलवेत्ता थे, उन्होंने बताया कि दस पर पावर सात डिग्री सेल्सियस ताप पर सूर्य के केंद्र पर चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करता है, अर्थात सूर्य के केंद्र पर नाभिकीय संलयन होता है, जो सूर्य के जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है कि सूर्य के ऊर्जा का स्रोत क्या है, तो नाभिकीय संलयन होता है। और यह नाभिकीय संलयन किस ताप पर होता है, तो सूर्य के केंद्र का जब ताप दस पर पावर सात डिग्री सेल्सियस हो जाए तो चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करते हैं। और यह बात किसने बताई? हैंस बेथ ने बताई। तो आप इसे याद रखेंगे, इसे समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आगे है, सूरज की दीप्तिमान सतह को प्रकाश मंडल कहते हैं। सूरज की दीप्तिमान सतह को प्रकाश मंडल कहते हैं। प्रकाश मंडल के किनारे प्रकाशमान नहीं होते क्योंकि सूरज का वायुमंडल प्रकाश का अवशोषण कर लेता है। इसे वर्णमंडल कहते हैं। यह लाल रंग का होता है। दोस्तों इसको समझते हैं। जो कह रहा है कि सूरज का जो दीप्तिमान सतह है, अर्थात जो प्रकाश देने वाला सतह है, उसको हम लोग प्रकाश मंडल कहते हैं। प्रकाश मंडल के जो किनारे वाले भाग हैं उसमें प्रकाश नहीं उत्सर्जित होते हैं और इसे हम लोग वर्णमंडल कहते हैं। प्रकाश ना उत्सर्जित होने का कारण यह है कि सूर्य का जो वायुमंडल है वो उस प्रकाश को अवशोषित कर लेता है और वो जो सतह है वो क्या कहलाता है, वर्णमंडल कहलाता है और इसका रंग लाल होता है। आगे हम लोग बात करेंगे सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को सूर्य किरीट कहते हैं। इसे अंग्रेजी में कोरोना कहते हैं। यह सूर्य का बाह्यतम परत है। सूर्य किरीट एक्स-रे उत्सर्जित करता है, इसे सूर्य का मुकुट कहा जाता है और पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य किरीट ही प्रकाश को उत्सर्जन करता है। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, ऐसा बताया जाता है कि जब भी ग्रहण लगे, सूर्य ग्रहण लगे या चंद्र ग्रहण लगे तो देखना नहीं चाहिए। क्यों नहीं देखना चाहिए? क्योंकि उसका जो किनारे वाला भाग होता है, जिसे हम लोग सूर्य किरीट कहते हैं या कोरोना कहते हैं, ये एक्सरेज उत्सर्जित करते हैं और ये एक्सरेज हमारी आंखों के लिए खतरनाक होते हैं, इसलिए भी सूर्य ग्रहण को खुली आंखों से नहीं देखनी चाहिए। और कह रहा है कि जब पूर्ण सूर्य ग्रहण लगता है तो जो सूर्य, जो सूर्य से रोशनी की प्राप्ति होती है वो सूर्य के किरीट या कोरोना वाले भाग से ही प्राप्ति होती है। आगे हम लोग बात करेंगे। आगे है कि सूर्य का जो उम्र है वो पाँच बिलियन वर्ष है। इसमें तो कुछ समझने वाली बात नहीं, आप इसको याद कर लेंगे। आगे है भविष्य में सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय जो है वो दस पर पावर ग्यारह वर्ष है। आगे अगला पॉइंट है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट सोलह पॉइंट छः सेकंड का समय लगता है। दोस्तों, आप इस बात को अच्छे से याद कर लेंगे। ये अक्सर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है, चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है। आप इसको ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे है सौर ज्वाला को, देखिए दोस्तों यहाँ पे पहले मैं पूरा पढ़ लेता हूँ। सौर ज्वाला को उत्तरी ध्रुव पर अरोरा बोरियालिस और दक्षिणी ध्रुव पर अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। सौर ज्वाला एक दहकता हुआ लपट होता है जो सूर्य से निकलता है और इसे जब हम लोग उत्तरी ध्रुव पे देखते हैं तो वहाँ पे इसे अरोरा बोरियालिस कहा जाता है और दक्षिणी ध्रुव पे अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहा जाता है। आप अक्सर कंफ्यूज कर सकते हैं और लोग कंफ्यूज करते भी हैं कि अरोरा ऑस्ट्रेलिस कौन और अरोरा बोरियालिस कौन। तो मैं यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट दूंगा, आप उसके माध्यम से आप कभी नहीं भूलेंगे। दोस्तों, हम सभी जानते हैं, अगर आप भूगोल पढ़े होंगे कहीं से भी तो आप ये जान लीजिए, अगर नहीं भी जानते हैं तो, कि ऑस्ट्रेलिया विषुवत रेखा के दक्षिण में है और ऑस्ट्रेलिया का अर्थ ही होता है दक्षिणी भाग। तो ऑस्ट्रेलिया यानी कि दक्षिणी भाग में अगर हम उसको देखेंगे तो क्या होगा, ऑस्ट्रेलिस, और उत्तरी भाग में देखेंगे तो क्या होगा, बोरियालिस। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। आगे दोस्तों कुछ पॉइंट रेड कलर के बॉक्स में दिए गए हैं। ये पॉइंट लूसेंट में जो भी दिए जाते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आइए हम उस पर बात करते हैं। ब्रह्मांड के बारे में हमारा बदलता दृष्टिकोण, यानी कि ब्रह्मांड के बारे में शुरू में हम लोग क्या सोचते थे, अब हम क्या सोचते हैं, अब हमारे पास क्या-क्या जानकारी है, उस आधार पे यहाँ पे बात कही गई है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले है कि शुरू में पृथ्वी को संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र माना जाता था, जिसकी परिक्रमा सभी आकाशीय पिंड करती थी, विभिन्न कक्षाओं में करती थी। इसे भूकेंद्रीय सिद्धांत कहा गया, जिसका प्रतिपादन मिस्र यूनान के खगोल शास्त्री क्लाडियस टॉलमी ने की थी। देखिए दोस्तों, यहाँ को इस बात को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि शुरुआती दिनों में माना जाता था कि पृथ्वी ही समस्त सौरमंडल या ब्रह्मांड का केंद्र है और अन्य सारे जो पिंड हैं वो इसके परिक्रमा करते हैं। और ये बात का प्रतिपादन किसने किया? तो मिस्र और यूनान नस्ल के जो भूगोलवेत्ता थे या खगोल शास्त्री थे क्लाडियस टॉलमी, उन्होंने इस बात को बताया था 140 ईस्वी में। और इस बात को भूकेंद्रीय सिद्धांत कहा गया। भूकेंद्रीय सिद्धांत यानी पृथ्वी का केंद्र में होने वाला सिद्धांत। आगे बात करते हैं, इसके बाद पोलैंड के खगोल शास्त्री निकोलस कॉपरनिकस ने, जिनका कार्यकाल या जिनका जो अवधि है 1473 से 1543 ईस्वी तक, इन्होंने यह दर्शाया कि सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र पर है। इन्होंने सूर्य को ब्रह्मांड के केंद्र में माना तथा इस तथा ग्रह इसकी परिक्रमा कहते हैं। ये बात किसने कही? तो पोलैंड के खगोल शास्त्री निकोलस कॉपरनिकस ने। इन्होंने बताया कि ब्रह्मांड में सूर्य है और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं, अतः सूर्य विश्व या ब्रह्मांड का केंद्र बन गया और इस सिद्धांत को सूर्य केंद्रीय सिद्धांत कहा गया। बाद में सोलहवीं शताब्दी में टाइको ब्रेह के सहायक जोहानेस के केपलर जोहानेस केपलर ने ग्रहीय कक्षाओं के नियम की खोज की। किसने खोज की? ग्रह गति नियम की। आपसे पूछा जा सकता है यहाँ से प्रश्न कि ग्रह गति नियम की खोज किसने की? तो केपलर ने। और उन्होंने बताया कि ग्रहीय इसमें ब्रह्मांड को ब्रह्मांड के केंद्र के रूप में सूर्य को, इसमें भी ब्रह्मांड के केंद्र के रूप में सूर्य को ही माना गया। टाइको ब्रेह के जो सहायक थे जो जोहानेस केपलर, उन्होंने भी ब्रह्मांड के केंद्र के रूप में सूर्य को ही माना और यह बताया कि सभी ग्रह उनके चक्कर लगाते हैं और इन्होंने ग्रहीय गति नियमों का खोज की थी। आगे बीसवीं शताब्दी के आरंभ में जाकर हमारी मंदाकिनी दूध मेखला की तस्वीर स्पष्ट हुई और इस तरह से सूर्य को मंदाकिनी के एक सिरे पर स्थित पाया गया और इस प्रकार सूर्य को ब्रह्मांड के केंद्र पर होने का जो गौरव था वो समाप्त हो गया। यहाँ पे नोट में कुछ बात लिखी गई है। केपलर ने सिद्ध किया कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घवृत्ताकार होता है। सूर्य के चारों ओर जो प्रत्येक नक्षत्र होते हैं उनका जो मार्ग होता है वो कैसा होता है? दीर्घवृत्ताकार। और दोस्तों आगे बात करते हैं, सूर्य के धब्बे का तापमान आसपास के तापमान से जो है वो 1500 डिग्री सेल्सियस कम होता है। सूर्य का जो धब्बे का तापमान होता है वो आसपास के तापमान से 1500 डिग्री सेल्सियस कम होता है। सूर्य के धब्बे का एक पूरा चक्र 22 वर्ष का होता है। सूर्य का जो धब्बा होता है उसका जो पूरा चक्र 22 वर्ष का होता है। पहले 11 वर्ष में यह धब्बा बढ़ता है और अगले 11 वर्ष में यह धब्बा घटता है। पृथ्वी की सतह पर धब्बा दिखाई पड़ता है तब उस समय क्या होता है कि पृथ्वी का चुंबकीय झंझावात उत्पन्न होती है। जब यह धब्बा पृथ्वी की सतह पर दिखाई देता है तो क्या होता है कि पृथ्वी पर चुंबकीय झंझावात झंझावात उत्पन्न होती है। इससे चुंबकीय सुई की दिशा बदल जाती है एवं रेडियो, टेलीविज़न तथा बिजली चालित मशीनों आदि में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। अगला पॉइंट है, सूर्य का व्यास तेरह लाख बानवे हज़ार किलोमीटर है, जो पृथ्वी के व्यास का लगभग 110 गुना है। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, पृथ्वी की त्रिज्या तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर है, तो इसको डबल कर लेंगे तो पृथ्वी का व्यास निकल जाएगा और पृथ्वी के व्यास का 110 गुना है। किसका व्यास? सूर्य का व्यास। सूर्य का व्यास कितना है? तो तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर। अगली अगला पॉइंट है, सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। सूर्य हमारा पृथ्वी से कितना बड़ा है? तो तेरह लाख गुना बड़ा है और पृथ्वी को सूर्य ताप का दो अरबवां भाग मिलता है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि अगर एक भाग भी अगर पृथ्वी को मिले सूर्य ताप का तो पृथ्वी जलकर नष्ट हो जाएगा। अभी दो अरबवां भाग मिलता है तो ये स्थिति है, और जब एक, एक भाग अगर मिल जाए तो समझ लीजिए कौन सी स्थिति हो सकती है। आप इस बात को ध्यान में रखेंगे कि हमारी पृथ्वी से सूरज कितना लाख गुना बड़ा है, तो तेरह लाख गुना बड़ा है, और पृथ्वी, पृथ्वी को जो है वो सूर्य ताप का दो अरबवां भाग प्राप्त होता है। देखिए यहाँ नोट में लिखा हुआ है, मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। मध्यरात्रि का सूर्य आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई देते हैं। हम लोग जानते हैं मध्यरात्रि सूर्य का देश नॉर्वे को कहते हैं। नॉर्वे में या आर्कटिक देशों में क्या होता है, आर्कटिक क्षेत्र के देशों में क्या होता है कि सूर्य जो है जब ध्रुवीय वृत्त में प्रवेश, प्रवेश करता है तो देर तक चमकता है। ठीक है, आप इसको याद ध्यान में रखेंगे। अब, अब जो हेडिंग है वो है सौर मंडल के पिंड। इसमें पहला पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय खगोल शास्त्रीय संघ इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन IAU की प्राग सम्मेलन 2006 के अनुसार सौर मंडल में मौजूद पिंडों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में बांटा गया है। जो IAU है उसका जो प्राग सम्मेलन हुआ था 2006 में, उसमें सौर मंडल में मौजूद पिंडों को तीन भागों में बांट दिया गया था। पहला परंपरागत ग्रह, दूसरा बौने ग्रह और तीसरा लघु सौर मंडलीय पिंड। परंपरागत ग्रह के अंतर्गत वो आठ ग्रह आते हैं जिनको हम लोग अध्ययन, जिनका हम लोग अध्ययन करते हैं। वो ग्रह कौन कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। आपसे पूछा जा सकता है कि परंपरागत ग्रह कौन है, तो वही ग्रह परंपरागत ग्रह है जिनके बारे में हम लोग बात करते हैं और जो प्रॉपर रूप से ग्रह है। <coughs> दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ग्रह कहलाने के कुछ नियम होते हैं, कुछ शर्तें होते हैं, आगे हम लोग बात करेंगे। तो जो ग्रह कहलाते हैं वही परंपरागत ग्रह हैं। अगला पॉइंट है बौने ग्रह। बौने ग्रह उन ग्रहों को कहते हैं जिनके गुण लगभग ग्रह की तरह होते हैं, लेकिन कुछ गुणों की कमी के कारण उन्हें ग्रह की सूची से बाहर कर दिया जाता है। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि यम जो है वो एक ग्रह के रूप में पहले था, लेकिन प्राग सम्मेलन 2006 में ही उसे ग्रह की सूची से हटाकर बौने ग्रह की सूची में डाल दिया गया है। यहाँ देखिए बौने ग्रहों की नाम लिखी हुई है कुछ, कौन कौन है? तो प्लूटो जिसे यम कहते हैं, चेरॉन, सेरस 2003 यूबी 313, देखिए दोस्तों, यहाँ पे सेरस है जो सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह है, सबसे बड़ा बौना ग्रह है, जिसकी खोज प्याजी ने किया था। प्याजी इटली का खगोल शास्त्री था। अगला है लघु सौरमंडलीय पिंड। लघु सौरमंडलीय के पिंड के अंतर्गत धूमकेतु, उपग्रह एवं अन्य खगोलीय पिंड आते हैं। दोस्तों, अब हम लोग ग्रह की बात करेंगे। देखिए ग्रह का परिभाषा क्या है और ग्रह कहलाने के लिए किन किन शर्तों को पूरा करना होता है। देखिए, ग्रह वे खगोलीय पिंड हैं जो निम्न शर्तों को पूरा करते हों। पहला, जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता हो। दूसरा, उसमें पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण बल हो जिससे वह गोल स्वरूप ग्रहण कर सके। तीसरा, उसके आसपास का क्षेत्र साफ हो, यानी उसके आसपास अन्य खगोलीय पिंडों का भीड़ भाड़ ना हो। ग्रह की उपर्युक्त परिभाषा I N U I N U की प्राग सम्मेलन 2006 ईस्वी में तय की गई। ग्रह की इस परिभाषा के आधार पर यम, जिसे प्लूटो भी कहा जाता है, इसे ग्रह की श्रेणी से निकाल दिया गया। फलस्वरूप वर्तमान समय में परंपरागत ग्रहों की संख्या 9 से घटकर 8 रह गई। यम को बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया गया है। ग्रहों के दो <clears throat> ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया है। देखिए दोस्तों, अगला पॉइंट है कि ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया है और यह जो विभाजन है वो किन ग्रहों की पे बात हो रही है, तो परंपरागत ग्रहों को। तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि परंपरागत ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला जो भाग है उसे पार्थिव या आंतरिक ग्रह कहते हैं और दूसरा जो भाग है उसे बाह्य या बृहस्पतीय ग्रह भी कहते हैं। देखिए दोस्तों, अब लोग हम, अब हम लोग बात करेंगे पार्थिव या आंतरिक ग्रह की। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल को पार्थिव ग्रह कहा जाता है क्योंकि ये पृथ्वी के सदृश है। तो वे सभी ग्रह जो पृथ्वी के सदृश हैं पार्थिव ग्रह कहलाते हैं और ये सूर्य व क्षुद्र ग्रहों के बीच की पट्टी में स्थित हैं, इसलिए इसे आंतरिक ग्रह भी कहते हैं। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि सूर्य के चारों ओर ग्रह घूमते हैं और ग्रहों में जो परंपरागत ग्रह हैं उन्हें भी दो भागों में बांट दिया गया है। परम, एक है बाह्य ग्रह, एक है आंतरिक ग्रह। तो आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह का जो निर्धारण करता है वो कौन निर्धारण करता है, तो सूर्य एवं बाह्य ग्रह, सूर्य एवं आंतरिक ग्रह के, इसको ऐसे कह सकते हैं। देखिए दोस्तों, फिर से मैं बात करूंगा पार्थिव ग्रह। पार्थिव ग्रह से फिर से मैं बात कर रहा हूं कि पार्थिव ग्रह उन ग्रहों को कहते हैं जो पृथ्वी के सदृश हैं, क्योंकि ये यहाँ पे जो सबसे प्रमुख ग्रह है वो पृथ्वी है, तो पृथ्वी के नाम पे ही इन ग्रहों को पार्थिव ग्रह कहा जाता है। ये सूर्य व क्षुद्र ग्रह के बीच की पट्टी में स्थित है, इसीलिए इसे आंतरिक ग्रह भी कहते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, तो सबसे सेंटर में सूर्य है और सूर्य के बाद कुछ ग्रह हैं और उसके बाद धूमकेतुओं का या उल्काओं का एक पिंड है। इस पिंड के बाहर कुछ ग्रह और भी है। तो यह जो पिंड है वो आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह को अलग अलग बांटने का काम करता है।
अब हम लोग बात करेंगे बृहस्पति या बाह्य ग्रह की। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण को बृहस्पति ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि ये बृहस्पति इसमें सबसे प्रमुख ग्रह है। दूसरी बात, ये सभी ग्रह बृहस्पति ग्रह के जैसे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, इन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से किन ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है, तो आपका जवाब होगा मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि। लेकिन इसको याद हम कैसे करें, तो आपको मैं बता दूं कि जिन जिन ग्रहों के नाम किसी दिन के नाम पे है वे सभी ग्रह को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। देखिए, मंगल यानी मंगलवार के नाम पे, बुध यानी बुधवार, बृहस्पति यानी बृहस्पतिवार, शुक्र यानी शुक्रवार, शनि यानी शनिवार। तो यही पांच ग्रह जो है वो दिन के नाम पे है और यही वो ग्रह है जिन्हें नंगी आंखों से भी देखा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम। तो जो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है, उसके बाद शनि, फिर अरुण और वरुण। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। दोस्तों, बाह्य ग्रह जो है वो बृहस्पति से शुरू होते हैं और वरुण तक जाते हैं। तो ये जो आगे की ओर बढ़ रहे हैं बृहस्पति से, वो समझ लीजिए कि सबसे बड़ा से सबसे छोटा होते जा रहे हैं। तो शुरू के चार ग्रह कौन कौन से हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। अब हम लोग आएंगे आंतरिक ग्रह में। आंतरिक ग्रह में सबसे बड़ा ग्रह है पृथ्वी। पृथ्वी के जैसे ही आकार का ग्रह है शुक्र, क्योंकि शुक्र को पृथ्वी का भगिनी ग्रह कहते हैं, जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। तो पृथ्वी के जैसा ही आकार में है, तो इसीलिए पृथ्वी के बाद शुक्र। पृथ्वी आकार के दृष्टि से पांचवा ग्रह है, शुक्र छठा ग्रह है, फिर मंगल, तब बुध। अगर छोटा से बड़ा की ओर जाए तो बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, वरुण, अरुण, शनि, बृहस्पति। और बड़ा से छोटा है तो बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध। आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे घनत्व के अनुसार ग्रहों के क्रम, बढ़ते क्रम में। दोस्तों, सबसे कम घनत्व वाला ग्रह जो है वो शनि है और सबसे अधिक घनत्व वाला जो ग्रह है वो बुध है। तो देखिए, यहाँ पे बात करेंगे ग्रह का जो घनत्व के अनुसार दिए गए हैं। आप इसको ऐसे कोडिंग सेट कर लें, शनि, अरुण, बृहस्पति, वरुण, शनि, अरुण, बृहस्पति, वरुण, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, बुध। आप घनत्व के अनुसार ग्रहों का क्रम ऐसे याद कर सकते हैं, मैंने ऐसे याद किया है, शनि, अरुण, बृहस्पति, वरुण, शनि, अरुण, बृहस्पति, वरुण और मंगल, बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, बुध। तो सबसे अधिक घनत्व वाला ग्रह बुध है, उसके बाद पृथ्वी है, तब मंगल है, तब शुक्र है, फिर मंगल है, फिर वरुण है, फिर बृहस्पति है, अरुण है, तो शनि है। तो सबसे अच्छा बढ़ते क्रम में यानी कि छोटा से बड़ा, बड़ा की ओर जाने में ही यहाँ पे ज़्यादा सहूलियत प्राप्त हो रही है। कैसे? तो इसको एक कोडिंग के माध्यम से या गाना के माध्यम से भी आप इसको याद कर सकते हैं। शनि, अरुण, बृहस्पति, वरुण, शनि, अरुण, बृहस्पति, वरुण, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, बुध। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम। दोस्तों, हम लोग जानते भी हैं कि सूर्य का सबसे निकट का ग्रह बुध है और बुध के बाद जो सबसे निकट ग्रह है वो शुक्र है। बुध ग्रह का तापमान अधिक होता है और शुक्र ग्रह का भी तापमान काफ़ी अधिक होता है। दोस्तों, आपसे अगर पूछा जाए कि निम्न में से दोनों ग्रहों में से किसका तापमान अधिक होगा, तो आप अगर नहीं जानते हैं तो आप सीधा सीधे बताएंगे बुध का। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो तापमान सबसे अधिक है वो शुक्र का तापमान अधिक है। क्यों? तो क्योंकि शुक्र के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा काफ़ी अधिक है, लगभग पंचानवे प्रतिशत। और कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता, करता है? हरित गृह प्रभाव का काम करता है। यानी कि जो ऊष्मा शुक्र के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं सूर्य के माध्यम से, वो वापस लौट नहीं पाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड उन्हें रोक कर रखता है, इसलिए उसका तापमान हमेशा बना रहता है और उसका तापमान बुध से ज़्यादा हो जाता है। लेकिन बुध में है कि बुध का भी तापमान अधिक है, लेकिन रात्रि के समय क्या होता है कि इसका तापमान कम जाता है, तो जो औसत तापमान है इसका घट जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा तापांतर वाला, दैनिक तापांतर वाला ग्रह कौन है, तो आपका आंसर बुध होगा। लेकिन सबसे अधिक तापमान वाला ग्रह पूछे तो आपका आंसर क्या होगा? शुक्र होगा। दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे सूर्य से दूरी के अनुसार, तो सबसे पहले बुध है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, फिर मंगल है। और ये जो चारों ग्रह है वो आंतरिक ग्रह के अंतर्गत आते हैं। कौन कौन? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। आप इसको ऐसे याद रखेंगे। और दोस्तों यहाँ पे मैं याद करने के लिए एक बात और बता दूं कि शुक्र और बुध सॉरी मंगल और बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रहों की एक पेटी है। तो क्षुद्र ग्रह मंगल से शुरू होते हैं और बृहस्पति के पास समाप्त हो जाते हैं, बृहस्पति के इधर। तो आप उसके बाद शुरू के जो चार ग्रह हैं उनको ऐसे याद कर सकते हैं कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल और उसके बाद बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। यानी कि सूर्य के सबसे निकट के ग्रह बुध है और सबसे दूर के ग्रह कौन है? तो वरुण है। द्रव्यमान की बात करें यानी भार की बात करें तो बढ़ते क्रम में हम इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं कि जो सबसे नजदीक है वो सबसे हल्का है। तो यहाँ पे हो जाएगा, आप इसको देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अब हम लोग बात करेंगे द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का क्रम। तो जो ग्रह पृथ्वी के नज़दीक है वो बुध है और बुध का द्रव्यमान सबसे कम है और बृहस्पति का द्रव्यमान सबसे अधिक है। अगर क्रम की बात करें तो बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी बाह्य ग्रहों में, आंतरिक ग्रहों में सबसे जो भारी है वो पृथ्वी है और सबसे हल्का जो है वो बुध है। दोस्तों यहाँ पे याद करने के लिए मैं एक तरीका और भी बताऊं कि जैसे कि पृथ्वी के सदृश ग्रह शुक्र है तो शुक्र का वजन भी पृथ्वी के समान ही है, तो सबसे हल्का बुध, फिर मंगल, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी। और बाह्य ग्रहों में बात करें तो सबसे भारी बृहस्पति, तब शनि, तब वरुण, तब अरुण। और घटते क्रम में देखें तो अरुण, वरुण, शनि और बृहस्पति। दोस्तों तो इस प्रकार पता चलता है कि बुध सबसे हल्का ग्रह है और बृहस्पति सबसे भारी ग्रह है। दोस्तों, अब हम लोग बात करेंगे परिक्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम, यानी कि सूर्य को कौन सबसे तेजी से परिक्रमा कर लेता है। तो बुध सबसे नज़दीक है तो सबसे फास्ट परिक्रमा करेगा, उसके बाद शुक्र है, फिर पृथ्वी है, फिर मंगल है। यानी कि जो ग्रह पृथ्वी सूर्य से जितना नज़दीक है उतना ही तेजी से परिक्रमा करेगा। ठीक है, तो आप, आपको पता है ग्रहों का क्रम कि कैसे ग्रह है। सबसे पहले बुध है, फिर मंगल है, फिर शुक्र है, सॉरी बुध है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, फिर मंगल है, फिर बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है। तो जो क्रम पृथ्वी से सूर्य ग्रह, सूर्य से ग्रहों की है वही उनका परिक्रमण काल है। अपने अक्षों पर झुकाव के आधार पर अगर ग्रहों का क्रम देखा जाए तो सबसे कम झुकाव वाला ग्रह जो है वो शुक्र है और सबसे अधिक झुकाव वाला ग्रह अरुण है। आप इसके क्रम को याद कर लेंगे, शुक्र, बृहस्पति, बुध, मंगल, सॉरी शुक्र, बृहस्पति, बुध, पृथ्वी, मंगल, शनि, वरुण, अरुण। ठीक है, तो सबसे यहाँ पे ज़्यादा प्रश्न बनते नहीं है, आपसे प्रश्न बनने का संभावना जो है वो यही है कि सबसे कम झुकाव वाला ग्रह कौन है, तो आप शुक्र बताएंगे, और सबसे अधिक झुकाव वाला ग्रह कौन है, तो अरुण है। अरुण का अधिक झुकाव होने के कारण ही उसे लेटा हुआ ग्रह कहते हैं। दूसरी बात यहाँ पे यह है, आप इसको भी ध्यान में रखेंगे कि पृथ्वी और मंगल का जो झुकाव है वो लगभग बराबर है। पृथ्वी अपने अक्ष पे साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो वही मंगल अपने अक्ष पे चौबीस डिग्री झुका हुआ है। इसीलिए पृथ्वी के भांति ही मंगल ग्रह पे मौसम भी बदलते हैं और दिन रात भी होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शुक्र एवं अरुण को छोड़कर अन्य सभी ग्रहों का घूर्णन एवं परिक्रमण की दिशा एक ही है। शुक्र और अरुण को अगर अरुण को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी जितने भी ग्रह हैं उनका जो घूर्णन और परि, परिक्रमण का जो दिशा है वो एक ही है। शुक्र और अरुण जो है इनका घूर्णन और परिक्रमण का जो दिशा है, घूर्णन की जो दिशा है शुक्र और अरुण की, वो पूर्व से पश्चिम है। यानी कि जैसे सूर्य अपने अक्ष पे घूमता है वैसे ही शुक्र और अरुण भी घूमते हैं, और पूर्व से पश्चिम घूमने का जो क्रम है वो क्लॉकवाइज के अंतर्गत आता है, जबकि अन्य सभी ग्रहों के जो क्रम है वो एंटी क्लॉकवाइज के अंतर्गत आता है। दोस्तों आज हम यहीं तक रोकेंगे। आज ये पहला एक्सपीरियंस था, वीडियो को शूट करने में कुछ दिक्कतें हो रही हैं और वीडियो काफ़ी लंबा हो जा रहा है, और मैं अपने द्वारा जो पढ़ाया, मैं जो बता रहा हूँ उनसे भी मैं पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हूँ। तो दोस्तों अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो कमेंट करके हमको बताएं कि वीडियो कैसा कैसा लगा, वीडियो को और कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, इसमें और कौन-कौन सी चीज़ें की जा सकती हैं जो आपके लिए लाभदायक हो सकती है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को पूरा देखें। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। दोस्तों तो आप कमेंट करके हमको बताएंगे कि वीडियो कैसा लगा, तब मैं आगे का वीडियो अपलोड करूँगा।